अस्सलाम friends, welcome to my kitchen. आज आपके साथ सिंपल सा इंग्रेडिएंट्स के साथ MUTTON KHEEMA की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये सुपर टेस्टी बनता है। इसके लिए मैंने हाफ के जी खीमा का इस्तेमाल कर रही हूँ, MUTTON KHEEMA। इसमें half teaspoon salt, half teaspoon लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और एक टीस्पून लेमन जूस को ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्स करके 10 मिनट के लिए मैरिनेट करके रख दें। 10 मिनट बाद चूल्हा में पैन को रख लें। तीन टेबलस्पून ऑयल को ऐड कर लें। ये बीफ खीमा में भी बना सकते हैं। अगर आप बीफ में बना रहे हैं तो ये सारा प्रोसेस कुकर में कर लें। तेल गर्म होने के बाद हाफ टी स्पून ज़ीरा, दो लौंग, दो सिनेमन स्टिक यानी पट्टा, एक बे लीफ को ऐड कर लें। इसके बाद दो बड़ा सा प्याज को बारीक सा चॉप करके तेल में ऐड करें। प्याज को अच्छी तरह पकाएं। प्याज नरम होने के बाद एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा नमक ऐड कर लें। हम ऑलरेडी खीमा में नमक ऐड कर चुके हैं, तो जितना प्याज टमाटर को ज़रूरत है उतना नमक को ऐड कर लें। फिर मैरिनेट किया हुआ खीमा को इस प्याज में ऐड कर लें। उसके बाद तीन बड़ा सा टमाटर को पीस कर प्योरी बनाकर ऐड कर लें और इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड कर लेंगे। आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी ऐड कर लें। सारा मसाला मिक्स होने तक पकाएं। थोड़ा सा पानी को ऐड कर लें। तीन से चार टेबलस्पून पानी को ऐड कर रही हूँ। पानी अब्जॉर्ब होने तक पकाएं जब तक खीमा भी गल जाएगा। खीमा गलने के बाद फ्रेश हरा धनिया को चॉप करके ऐड कर लें और थोड़ा सा पानी अब्जॉर्ब होने तक पका लें। तो गरम गरम सर्व कर लें चपाती के साथ, राइस के साथ। ये सुपर टेस्टी बनता है। इस BAKRID में ज़रूर इसे ट्राई करें।
अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ट्राई करके कमेंट ज़रूर करें। अगर मेरे चैनल में आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। अल्लाह हाफिज़, बाय।